हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार LDC और छात्रावास अधीक्षक एग्जाम के लिए जो गणित विषय का आपके सिलेबस दे रखा है उसको मैं लेकर के आ रहा हूं और हम टॉपिक वाइज जो है एक एक टॉपिक को कंप्लीट करते चल रहे हैं, साथ ही साथ उनके पीवाईक्यूज को भी अपन कंप्लीट कर रहे हैं। हमने गुणनखंड, बहुपद के गुणनखंड और उसके बाद में द्विघात समीकरण को जो है शुरू किया था और समीकरण और आपके जो दो चरों वाली रेखिक समीकरण है उसको भी अपन पढ़ चुके हैं। द्विघात समीकरण के अंदर आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई थी कि द्विघात समीकरण क्या होते हैं और किस प्रकार से हम समीकरण के जो है मूलों को ज्ञात कर सकते हैं। आज हम जो है इस क्लास के अंदर बात करने वाले हैं जो हमारी थोड़ी सी एक दो लाइनें थ्योरी की रह गई है, विविक्तकर एक तो निकालना सीखेंगे और एक कॉन्सेप्ट है छोटा सा वो सीखेंगे और फिर हम जो है आज पीवाईक्यूज को करने वाले हैं कि जो ये द्विघात समीकरण है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो चैप्टर है, उससे किस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो आज से पहले की सभी क्लासेस हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगी और आप लोगों को ये क्लासेस रेगुलर 9 बजे रात को मिलती है। 8 बजे साइंस की क्लास होती है, 9 बजे maths की क्लास होती है, मंडे टू फ्राइडे। और लास्ट सैटरडे को तो अपन ने एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की क्लास भी ली थी, तो हो सकता है इस सैटरडे को भी कुछ अच्छा सा आप लोगों के लिए आता रहे। इसके अलावा हमारी जो साइंस की पुस्तक है वो आप लोगों तक जो है कल या परसों आपके पास मार्केट में आ जाएगी, तो अब जो है आप लोगों को वो पुस्तक भी हमारी मिल जाएगी। ऐसे ही फिर हम आगे सोच रहे हैं कि बहुत सारी अलग अलग किताबें आप लोगों के लिए निकाली जाएगी जिन्हें आप पढ़ करके अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये मैंने दो एक सेकेंड होमवर्क क्वेश्चन दिए थे ना, वो कहाँ चले गए? चाहिए ये मैंने आपको दो होमवर्क क्वेश्चन दिए थे, आप लोगों ने मुझे उम्मीद है कि सॉल्व किए होंगे, कुछ विद्यार्थियों ने इसका कमेंट भी किया था और बहुत ही अच्छी बात है। अब आप चेक करिएगा कि आपके आंसर सही थे या नहीं थे। तो देखेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चौबीस के टुकड़े करने हैं तो क्या लिखोगे, एक इंटू चौबीस लिख सकते हो, दो इंटू बारह लिख सकते हो, तीन इंटू आठ लिख सकते हो। इसके अलावा आगे जो है आप चार इंटू छह लिख सकते हो। ठीक है, इसके अलावा आगे कोई पेयर बनेगा नहीं, बाकी फिर सब वो उल्टे वाले स्टार्ट हो जाएंगे। कौन से, छह इंटू चार वाले, आठ इंटू तीन वाले, बारह इंटू दो वाला, चौबीस इंटू एक वाला, वो अपने मतलब नहीं है क्योंकि एक ही चीज है ये। अब हम क्या करेंगे, चेक करेंगे कि किसको जोड़ने या घटाने पर ग्यारह आ रहा है। तो चौबीस और एक पच्चीस होता है, चौबीस में से एक जाएगा तो तेईस आएगा, कभी भी आपके पास ग्यारह नहीं आ सकता, यानी ये कट हो गया। बारह और दो चौदह होते हैं, बारह में से दो गए दस आएगा, ये भी नहीं हो सकता। आठ और तीन ग्यारह होते हैं, आ गया ऑप्शन, बस अब आगे चेक नहीं करना, बस वो जैसे ही मिल जाए वही होगा, एक ही होता है इसलिए। ठीक है, आठ और तीन मिल गए। आठ और तीन कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। लेकिन हमारे पास में आठ प्लस तीन करें तो प्लस के ग्यारह आएंगे, हमें चाहिए है माइनस के ग्यारह। और जब अपने पास माइनस के ग्यारह चाहिए हो लेकिन दोनों संख्याएं जोड़ने पर ही जो है ग्यारह आ सकता हो, तो आप क्या करोगे, दोनों संख्याओं को माइनस की ले लोगे, ताकि क्या होगा, माइनस तीन और माइनस आठ माइनस के ग्यारह बन जाएंगे। तो बस आप क्या ले लोगे, माइनस तीन और माइनस आठ ले लोगे। अब इनका देखो गुणा करोगे तो प्लस का चौबीस आएगा, है ना, ये तो कब आएगा, गुणा करने पर, और आपके माइनस का ग्यारह आएगा जब आप इन दोनों को ऐड करोगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो बस अब आपके पास में क्या है कि आपको जो है मिल चुका है x का मान एक आएगा आपके आठ और एक तीन, ठीक है। अब आपके पास x बराबर क्या आ गया, तो x बराबर जो है आप माइनस तीन लेंगे और एक लेंगे माइनस का आठ लेंगे, ठीक है, समझ में आ गई बात। लेकिन क्या ये x का मान जो है आप इसका मूल कहेंगे? नहीं, अभी आपको केवल x के मान मिले। अब इसके मूल जो होंगे उसके लिए आप क्या करोगे, इन दोनों के जो चिन्ह आ रहे हैं उनको परिवर्तित करोगे और इनके चिन्ह क्या हो जाएंगे, देखो माइनस है तो ये प्लस तीन में कन्वर्ट होगा, ये माइनस आठ है तो प्लस आठ में कन्वर्ट होगा, यानी अल्टीमेटली अब इसका जो फाइनल आपके मूल आएंगे वो आएंगे प्लस का आठ और प्लस का तीन। ये आपका आंसर है। समझ में आ गई बात, आठ और तीन जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। अब आप जो है पुट करके देख लीजिए, भले जैसे ही देखो आप माइनस तीन इसमें पुट करोगे तो भी ये जीरो नहीं होगा, तो वैसे भी समझ आ जाएगा कि ये इसका मूल नहीं है। हाँ ये x का एक मान है, हमें ये पता चल गया, लेकिन साइन क्या आएगा वो हम डिसाइड करेंगे। इसके अंदर पुट करके भी कर सकते हैं, अदरवाइज जो इनका हो उसका उल्टा कर दीजिए, ठीक है। अब आप आठ पुट करिए, आठ का स्क्वायर चौसठ और चौबीस अट्ठासी माइनस का अट्ठासी जीरो आ रहा है, ऐसे आप चेक कर सकते हो। ये हो गया सॉल्व आपका, आठ और तीन आंसर आएगा। अब इधर है तो जब देखो एक्स स्क्वायर का गुणांक आपके पास में वन नहीं हो, है ना, वन नहीं हो, तो तब आप इस मेथड को लगाने से बचिए। तब आप क्या करोगे, इस मेथड से बचेंगे और सीधा श्रीधराचार्य का मेथड लगाएंगे। X बराबर minus b plus minus under root b square minus four A C divide by two A. अब ये वैल्यूज जो है इसमें से उठा उठा कर ए बी सी इसमें पुट कर दीजिए, उठा उठा के रख दीजिए इसके अंदर, माइनस, अब माइनस का नौ plus minus under root b square यानी माइनस नौ का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू टू, सी की वैल्यू सेवन, ठीक है, divide by two into A की वैल्यू टू। अब इसको सॉल्व करेंगे, माइनस माइनस प्लस यानी नौ, प्लस माइनस अंडर रूट नौ का स्क्वायर इक्यासी, फिर सात दूनी चौदह, चौदह चौक छप्पन, ठीक, डिवाइड बाय फोर, यह आ जाएगा nine plus minus under root इक्यासी में से जब छप्पन जाएगा तो आपका पच्चीस आएगा, कितना आएगा पच्चीस, ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक है, ये ट्वेंटी फाइव आ गया, डिवाइड बाय फोर हो जाएगा। तो अब क्या हो जाएगा, nine plus minus under root twenty five कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो nine plus minus five upon में फोर हो जाएगा। अब इसको जो है अपन क्या करेंगे, एक बार प्लस साइन ले लेंगे और एक बार माइनस साइन। प्लस साइन लेकर के यहां रखेंगे तो कितना आएगा, नौ और पांच चौदह, चौदह बट्टे चार यानी सेवन अपॉन टू कट के, और जब आप माइनस साइन लोगे तो एक आ जाएगा। तो ये दो इसके जो है मूल हो जाएंगे, कौन कौन से, सात बटे दो और एक जो है इसके मूल हो जाएंगे। क्लियर। तो इसके तो डायरेक्ट मूल निकले हैं, इसमें कोई साइन वाइन परिवर्तित नहीं करना है। क्यों? क्योंकि अपन ने श्री धराचार्य जी का मेथड लगाया है। अगर ये मेथड नहीं लगाते हो, ये वाला लगाते हो, तो जो साइन आते हैं उसको बदलते हैं, अदरवाइज आपको साइन बदलने की जरूरत नहीं है। ये दोनों क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दे रखे थे, जिस भी विद्यार्थी ने सॉल्व कर लिए बहुत बढ़िया बात है। ठीक, चलिए एक अपना लीनियर वाला जो क्वेश्चन है वो रह रहा है, उसको मैं अगली क्लास में एक जो है डायरेक्ट छोटा सा वीडियो बना के डाल दूंगा। इस टॉपिक को आज ही मैं कंप्लीट करने की सोच रहा हूं, इसलिए चलो अब देखेंगे एक दो छोटी छोटी सी चीजें और फिर जो है अपन डायरेक्ट क्वेश्चन पर आएंगे। देखिए एक अपने पास कॉन्सेप्ट आता है विविक्त कर, विविक्त कर जिसे इंग्लिश में कहते हैं डिस्क्रिमिनेंट और डी। ठीक है, ये क्या कहता है और ये होता क्या है, तो आप लिखेंगे कि डी बराबर होता है B square minus four A C. क्या होता है, डी बराबर B square minus four A C होता है। ठीक है, अब बी क्या है, ए क्या है, सी क्या है, तो वो वही है जो आप पीछे द्विघात समीकरण में सीखते हुए आ रहे हो। अब आप देखेंगे कि यहां पर केस तीन बनते हैं। पहला केस बनता है कि अगर d का मान ग्रेटर देन जीरो है, d का मान क्या आ जावे, ग्रेटर देन जीरो आ जाए, यानी b square minus four A C आप इसके अंदर मान रखो और मान रखने पर जो मान आएगा निकल करके वो ग्रेटर देन जीरो आ गया, तो जो आपके मूल होंगे वो कैसे होंगे, वो मूल हो जाएंगे आपके परिमेय तथा असमान, यानी अलग अलग मूल आएंगे, अलग अलग रूट्स आ जाएंगे। क्लियर। अब केस टू क्या कहता है, अगर मान लीजिए d बराबर जीरो हो जाए, d बराबर क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तो फिर ये कैसे होंगे, परिमेय तथा समान, परिमेय तथा समान। ठीक है। और बात करें अगर केस नंबर तीन की, d less than zero, d less than zero की बात करें तो कोई वास्तविक मूल नहीं है इसका। ठीक, मतलब इसका कोई भी जो मूल निकलेगा वो वास्तविक नहीं होगा, काल्पनिक होगा। वो क्या होते हैं वो आगे आएगा, कोई वास्तविक मूल नहीं। समझ में आ गई बात। तो ये जो तीन केस है अपने पास, कौन कौन से, d ग्रेटर देन जीरो तो परिमेय तथा असमान, जो दो मूल निकलेंगे वो कैसे निकलेंगे, परिमेय संख्या होगी और कैसे होंगे, असमान होंगे, अलग अलग होंगे। अगर d बराबर जीरो आ गया तो परिमेय होंगे और समान होंगे। D लेस देन जीरो आ रहा है तो कोई वास्तविक मूल होगा ही नहीं। अब ये बेनिफिट कैसे करेगा आपको, जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और द्विघात समीकरण देकर के पूछ लिया कि इसके मूलों की प्रकृति कैसी है, तो आपको वहां मूल निकाल करके न अलग अलग मूलों को निकाल कर चेक नहीं करना है कि अच्छा अब ये दो आ गए ये कैसे है, आप ये लगाएंगे, d की वैल्यू निकालेंगे, अगर जैसे आ जाए उस हिसाब से आप इसका आंसर दे दीजिएगा। ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए अब देखिए मैं इस पर छोटे छोटे से क्वेश्चन करवा देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा इनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। जैसे कि मैंने मान लीजिए एक इक्वेशन ली, x square minus three x plus two बराबर जीरो। ये अपने पास में क्या आ गई, एक इक्वेशन आ गई, x square minus three x plus two. अब इसके मूलों की प्रकृति आपसे पूछी जाती है, मूल नहीं पूछे, केवल मूलों की प्रकृति पूछी। हाँ, मूल पूछेगा तो फिर आपको जो पीछे सॉल्व करते आ रहे हो वो सॉल्व कर लेना और मूलों की प्रकृति से आपको पता चल ही जाएगा कि कैसे है। लेकिन केवल प्रकृति पूछी जाती है और ये द्विघात समीकरण दी गई। आप क्या करो, d जो है वो निकाल लेंगे इसका। अब इसका d क्या होता है, बार बार याद रखना, b square minus four a c, ऐसे फॉर्मूला लिख लिख करेंगे तो याद हो जाएगा। अब इसके अंदर वैल्यू पुट करो, b का मान कितना है, माइनस तीन, तो ये लो माइनस तीन का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू कितनी है टू। अब देखिए माइनस तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, माइनस चार एकम चार, चार दूनी आठ, नौ माइनस आठ कितना हो गया? एक। बताइए एक क्या है? ग्रेटर देन जीरो है भाई, जीरो से बड़ा ही है बस, तो जीरो से बड़ा है इसका मतलब ये कैसा हो जाएगा? तो इसके जो मूल आएंगे वो परिमेय आएंगे तथा असमान आएंगे, अलग अलग इसके मूल आएंगे। क्लियर? खेल खत्म, पैसा हजम। चलो लिख लो इसको, नोट डाउन कर लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। ऐसे ही दो छोटे छोटे से और क्वेश्चन दिखा देता हूं, डी बराबर जीरो के भी और डी लेस देन जीरो का, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। ठीक, चलो देखिए अब एक और अपन जो है देखते हैं, आपके पास में आ गया, मान लीजिए क्या आ रहा है ये भाई, है ना, अच्छा एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट दूसरा, X square plus six x plus nine बराबर जीरो, ये अपने पास एक द्विघात समीकरण आ गई। ए बी सी आपको मान दिख गए, ए का मान वन, बी का मान प्लस सिक्स, सी का मान प्लस नाइन। डी की वैल्यू निकालो, डी की वैल्यू क्या होती है? B square minus four A C. अब इसमें पुट कर देंगे तो देखो बी यानी सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू वन, सी की वैल्यू नाइन, सिक्स का स्क्वायर छत्तीस माइनस चार नंबर छत्तीस, लो भाई कितना आया? जीरो। इसका मतलब जो इसके मूल आएंगे वो दोनों बराबर आएंगे। और आप लोगों को शायद याद हो तो मैंने ये करवाया था, कितने मूल आते हैं इसके? तीन तीन आते हैं, दोनों के दोनों मूल कितने आते हैं? तीन आ जाते हैं। ठीक है, तो ये इस प्रकार से क्या हो जाएंगे आपके, डी से पता चल गया इसके दोनों मूल, दोनों मूल समान, दोनों मूल कैसे होंगे? समान होंगे। के बाद में क्वेश्चन नंबर तीन अपन देखते हैं, तो क्वेश्चन नंबर तीन आपके पास में आ जाता है, आ, कौन सा लेते हैं, एक और ले लेते हैं जिसमें लेस देन जीरो होता हो तो मजा आ जाएगा। कोई भी समीकरण बनानी है अपने को, ये काल्पनिक वाला कौन सा, फाइव। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है five x square minus three x plus nine बराबर जीरो। ये आ गया, लो क्या आ गया, five x square minus three x plus nine बराबर जीरो। तो इस अब द्विघात समीकरण के अगर अपन मूल चेक करें तो भाई देखो d बराबर b square minus four A C, ऐसे बार बार जब लिखोगे तब जाते भाई याद होगा, पहले ही बता देता हूं ये एडवांस मैथ है, ये पहले ही बता दूं आपका पूरा जो पाठ्यक्रम है उसमें केवल और केवल एक ही ऐसा पॉइंट है जिसमें अनुपात समानुपात लाभ हानि वो सब दे दिया, बाकी पूरी मैथ एडवांस मैथ दी है। तो इसलिए इससे बचिए, इसको समझिए। ऐसा नहीं कि जो है आप ये सोच रहे हैं बस हाँ गणित में तो क्या हो जाएगा, हो जाएगा नहीं, बहुत कुछ हो जाएगा वहां पे। फिर देख लो इधर इधर देखेंगे अब बी का मान माइनस तीन, माइनस तीन का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू फाइव, सी की वैल्यू नाइन, माइनस तीन का स्क्वायर नौ, माइनस चार पंजे बीस, बीस नब्बे एक सौ अस्सी, कितना आ गया, माइनस का वन सेवेंटी वन आ गया। लो तो इसके क्या हो जाएगा, काल्पनिक, सीधे सीधे लिख दो बस, काल्पनिक मूल। कैसे मूल है इसके, काल्पनिक मूल हो जाएंगे। लो भैया आ गया, हो गया आपका काम आसान। अब चलिए तो इसको भी एक बार नोट डाउन कर लीजिए। फिर एक बस अब आपके जो है ये टॉपिक ये मान के चलिए कि अब पीवाईक्यूज की ओर बढ़ने वाला है और जैसे जैसे पीवाईक्यू आए हैं वो अपन यहाँ पर कर लेंगे। चलो अब एक इसका नोट पॉइंट लिख लो कि यदि किसी द्विघात समीकरण के अल्फा बीटा दो मूल है तो अब देखो कोई भी एक द्विघात समीकरण है अपने पास में जिसके अपने को केवल और केवल जो है अल्फा और बीटा दो मूल दे दिए गए हैं। अल्फा बीटा जब दो मूल दे दिए जाते हैं तो समीकरण जो होती है वो ये होती है x square minus alpha plus beta x plus alpha गुणा बीटा बराबर जीरो। समझ में आ गई बात? अल्फा स्क्वायर सॉरी जब आपको समीकरण कोई दे रखी होगी और कहा गया होगा कि द्विघात समीकरण के दो मूल ये है तो आपको समीकरण लिखनी है। तो समीकरण लिखते समय आप उस मूल को जो है बनाने मत बैठना, उन मूलों से समीकरण बनाने नहीं जाना है। बनाने का तरीका ये होगा जो भी आगे सिखाया जा रहा है, ठीक है। लेकिन अगर डायरेक्ट समीकरण लिखनी है तो आप ये लिख दोगे सीधा इससे, ये ट्रिक है, x square minus alpha plus beta कर देना और इंटू एक्स करवा देना प्लस अल्फा प्लस अल्फा गुणा बीटा कर देना, ठीक है। समझ में आ गई बात। अभी मैं इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा, आया हुआ है। और अगर आपको जो है मान लीजिए कि दो मूल दे दिए जाते हैं और उन मूलों से आपकी इच्छा कर रही है कि हम इसका जो है द्विघात समीकरण बनाएं, तो क्या तरीका होगा, तो आप जो भी मूल दे रखा होगा उसको x के साथ में अटैच करेंगे, यानी मैं अभी आगे दिखा देता हूं, लो एक बार देख लो आप, है ना। मान लो कि आपको कहा गया कि अल्फा और बीटा ये दो मूल है। अब एक तो पीछे शॉर्टकट तरीका बताया, अदरवाइज आप क्या करो कि x बराबर पहले अल्फा रखो और इधर भी x बराबर बीटा रख दो, फिर इस अल्फा को x के पास ले आओ, यानी x minus alpha बराबर जीरो कर दो और x minus beta बराबर जीरो कर दो, फिर इन दोनों का गुणा कर दो, एक्स माइनस अल्फा गुणा एक्स माइनस बीटा बराबर जीरो। जब आप इसका और इसका गुणा करोगे एक्स माइनस अल्फा और एक्स माइनस बीटा का, तो ये हो जाएगा x square minus alpha plus beta x plus alpha beta बराबर जीरो, यही आएगा। तो ये या तो डायरेक्ट ये वाली समीकरण याद रखो, अदरवाइज फिर इतना बड़ा चौड़ा जो है पूरा आपको क्या करना पड़ेगा, प्रोसेस करना पड़ेगा। ठीक है, तो हमें प्रोसेस करने से बचना है, हमें एग्जाम के अंदर जितना हो सके अपना समय बचाना है, इसलिए आप सीधे सीधे इसको याद रखेंगे और इसको नोट डाउन कर लीजिए। फिर मैं आगे आपको बहुत अच्छी सी चीज दिखा देता हूँ। चलिए, तो आपने इसको लिख लिया होगा। अब आप आगे एक और चीज देख लीजिए। कई बार जो है हमसे ये कहा जाता है कि मूलों का योग, क्या कहा जाता है, मूलों का योग। ठीक है, अब मूलों का योग, तो अल्फा और बीटा मान लीजिए मूल है, तो अल्फा प्लस बीटा यही होगा मूलों का योग। अब हम जो है समीकरण देखते ही, कोई समीकरण दी गई उसको देखते ही ये कैसे पता लगाएंगे कि उसके मूलों का योग क्या है। तो आप क्या करेंगे, कुछ भी नहीं करना, माइनस साइन के साथ जो x का गुणांक होगा b बटे एक्स स्क्वायर का जो गुणांक होगा a वो लेंगे। इसका मतलब मूलों का योग क्या होता है, माइनस साइन के साथ x का गुणांक डिवाइड बाय एक्स स्क्वायर का गुणांक, बस ये करना है और कुछ भी नहीं करना है। ऐसे ही अगर आपसे पूछा जाए मूलों का गुणनफल, क्या पूछा जाता है, मूलों का गुणनफल यानी अल्फा इंटू बीटा का मान पूछा जाता है। तो अल्फा गुना बीटा जो होगा वो होता है कांस्टेंट टर्म बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, यानी आप क्या लिखेंगे, नियतांक, नियतांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। समझ में आ गई बात, बस ये करना है। ये दो चीजें भी याद रखना काफी काम की चीजें हैं और इन पर बेस्ड भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो मूलों का गुणनफल और मूलों का योग, ये दो चीजें हमें अच्छे से याद रखनी है कि मूलों का योग जो है वो अल्फा प्लस बीटा होता है माइनस बी अपॉन में ए, यानी माइनस ऑफ एक्स का गुणांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक, और मूलों का गुणनफल होता है alpha into beta C upon में ए, नियतांक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक। क्लियर, समझ में आ गई बात अच्छे से, एकदम क्लियर है आप लोगों के। किसी प्रकार का अगर कोई डाउट हो तो आप जरूर बेझिझक बेझिझक होकर के पूछिएगा। आज थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है, आप लोगों को साइंस क्लास के अंदर बताया था, फिर भी इसको रिकॉर्ड करने की कोशिश जारी रखूंगा मैं। देखिए अब हम अगर देखें तो द्विघात समीकरण के जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकने वाले कॉन्सेप्ट थे वो यहां पर होते हैं समाप्त। अब हमें क्या करना होगा, क्वेश्चंस करने होंगे ताकि हम जैसे जैसे क्वेश्चन करेंगे हमें इस चैप्टर की और समझ विकसित होगी। बाकी तो अब जो है थ्योरी तो कितनी ही पढ़े कोई फायदा नहीं हो सकता जब तक क्वेश्चन नहीं होगा अपन से। तो देखिए ये है आपके सामने पहला क्वेश्चन, और क्या कहता है ये क्वेश्चन वो देखेंगे अब हम। एक है ना, ये ये देखिए आपके पास आ गया क्वेश्चन, दिख रहा है आपको अच्छे से एकदम दिख तो रहा है क्वेश्चन? नहीं दिख रहा हो तो एक सेकंड और बड़ा कर देता हूं क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर मुझे ज्यादा समझाने की जरूरत है ही नहीं, आप खुद ही कर जाओगे। देखो क्वेश्चन क्या है कि यदि एक द्विघात समीकरण के मूल है अल्फा प्लस बीटा, उसके मूल है अल्फा प्लस बीटा तथा अल्फा माइनस बीटा, दो मूल है कौन कौन से, alpha plus beta alpha minus beta हो तो द्विघात समीकरण है। बस हो गया सॉल्व क्वेश्चन। देखिए क्या करेंगे, सीधा सीधा सा मैंने क्या बताया था आपको कि आपको जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको ये समीकरण याद रखनी है, x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta बराबर जीरो, है ना। ये आंसर ये नहीं है, ये आंसर तो तब है जब आपके पास में मूल क्या होते, अल्फा और बीटा। अभी मूल क्या है, अल्फा, अभी मूल क्या है, अभी मूल है अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा, यही तो दो मूल है। तो अब आपको क्या करना है, जहां अल्फा है उसकी जगह आप रखोगे अल्फा प्लस बीटा पूरा का पूरा, क्योंकि ये एक पूरा मूल है, और बीटा की जगह रखोगे अल्फा माइनस बीटा, क्योंकि ये भी एक पूरा मूल है। अब ये दोनों मान उठा करके इस समीकरण में रखिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस साइन। अब अल्फा की जगह क्या रखना है, अल्फा प्लस बीटा, क्योंकि ये पूरा एक मूल है, तो अल्फा प्लस बीटा, फिर प्लस साइन के साथ अब बीटा का मान अल्फा माइनस बीटा रख दिया, x plus alpha plus beta गुणा अल्फा माइनस बीटा बराबर जीरो, ये हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करोगे इसको सॉल्व, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस, अब देखिए जो कट रहा है उसको काट डालिए, तो ये प्लस बीटा ये माइनस बीटा कट हो गया, ये आ जाएगा अब टू अल्फा और x plus alpha plus beta alpha minus beta, a plus b a minus b क्या होता है, ए प्लस बी गुणा a minus b, a square minus b square, तो alpha plus beta alpha minus beta क्या हो जाएगा, alpha square minus beta square, alpha square minus beta square बराबर जीरो। ठीक है, बस ये जो है आपके पास जहां कहीं भी ऑप्शन दिख रहा है आप टिक कर दीजिए।
अब इसके अंदर देखिए पहला ऑप्शन है t square minus alpha plus beta t plus alpha plus beta into alpha minus beta. नहीं भाई, क्यों? क्योंकि बीच के अंदर यहां पर जो है आपको ये तो चलो गुणा नहीं किया तो कोई नहीं, एज it is लिख सकता है, इसमें गलत नहीं है, लेकिन ये अल्फा प्लस बीटा आ रहा है, अल्फा प्लस बीटा थोड़ी आएगा, क्या आएगा? एक्स का गुणांक या टी का गुणांक तो आएगा टू अल्फा। तो एज it is समीकरण जहां दिखेगी वो आंसर होगा, और ये दिख गई तीसरे ऑप्शन में। ये देखो अपन ने x लिया, इसने t ले रखा है, लेकिन समीकरण एक ही है, t square minus two alpha t plus alpha square minus beta square बराबर जीरो, जो कि ये रही। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये क्वेश्चन आपके LDC 2018 के अंदर आया हुआ था, आप डायरेक्ट कर सकते हैं। और ये चीजें हमने पहले भी हमारे यूट्यूब चैनल पर जो वीडियोस अपलोड कर रखी है उसमें देख लीजिए, बता रखी है, कोई ऐसा नहीं है कि आने के बाद बता रही है। तो बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, ये हर बार पढ़ाया जाता है, हर जगह पढ़ाया जाता है, कोई मैंने भी विशेष नहीं पढ़ाया। ठीक, चलो देख लीजिए इसको फटाफट से। और अब आप ये भी याद रख सकते हैं, अगर इसको जो है थ्योरी फॉर्म में आप याद रखना चाहें तो क्या कि एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग, मैं इसको थ्योरी फॉर्म में भी लिख देता हूं, आप ये करेंगे मूलों का योग गुणा एक्स प्लस मूलों का गुणनफल बराबर जीरो। ठीक है, क्या एक्स स्क्वायर माइनस मूलों का योग गुणा एक्स प्लस मूलों का गुणनफल। ठीक है, ये याद रख लेना, आपका काम आसान हो जाएगा। आप थ्योरी फॉर्म में भी बता दिया और डायरेक्ट इस समीकरण से अगर कोई समझ जाएगा तो वेल एंड गुड है। ठीक है, चलिए बढ़े आगे की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। ये देखिए आपके पास में बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन आया था और इस क्वेश्चन से मैं दिखाऊंगा कि आपको कैसे जो है लैंग्वेज के अंदर घुमाया फिराया जा सकता है। क्वेश्चन देखिए, यदि समीकरण five x square plus तेरह एक्स प्लस के बराबर जीरो, क्या फाइव एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस के बराबर जीरो का एक मूल, इसका एक मूल है, वो दूसरे मूल के व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा। ठीक है, अब जो क्या है कि आ, मैं इसमें ये नहीं कह रहा हूं कि ये सब्जेक्ट वाले कमजोर है या ये होशियार है, वो नहीं कह रहा हूं। उत्क्रम जो व्युत्क्रम शब्द है, इस व्युत्क्रम शब्द के बारे में साइंस वाले विद्यार्थी हर बार यूज करते हैं इस शब्द को, तो उनको तो पता होता है कि उल्टा, लेकिन जैसे ही जब आपके कॉमर्स बैकग्राउंड से आता है कोई विद्यार्थी, कोई आर्ट्स बैकग्राउंड से आता है, वो इस शब्द को भूल जाता है कि भाई व्युत्क्रम का शब्द क्या होता होगा। तो रेसिप्रोकल का मतलब क्या होता है, उल्टा, ये भी ध्यान रखना। अब इसने क्या बोला है कि अगर इसका एक मूल कोई है तो उसका दूसरा जो मूल होगा वो उसका उल्टा करना है, यानी इसका मान लो एक मूल आपने अल्फा माना तो दूसरा ऑटोमेटिक निकल गया वन अपॉन अल्फा।
तो इसके दो मूल कौन से हो गए, अल्फा और वन अपॉन में अल्फा। ठीक है, चलिए तो अल्फा और वन अपॉन अल्फा जो है ये इस समीकरण के मूल है। क्या है इस समीकरण के मूल है। तो अब आपको क्या करना है, इसने क्या बोला है, तो आपको k का मान ज्ञात करना है। तो बस क्या करोगे, क्या करोगे, अरे कुछ भी नहीं करना है आपको। तो अब केवल और केवल देखिए मूलों का योग करेंगे तो क्या आएगा, अल्फा प्लस वन अपॉन में अल्फा। ठीक है, और यहां पर कितना दे रखा है, तो देखिए मूलों का योग निकालने का तरीका था माइनस का b अपॉन में a, b की वैल्यू है तेरह यानी माइनस के तेरह हो जाएंगे, और a की वैल्यू कितनी है पांच, ये आ गया। और अल्फा गुणा वन अपॉन में अल्फा, अल्फा गुणा वन अपॉन में अल्फा क्या आएगा, c अपॉन में a, c का मान कितना है k अपॉन में a यानी पांच। आपको ये भी लिखने की जरूरत नहीं थी, ये तो सिर्फ बताया है, ये और बता दूं इसका जरूरत ही नहीं है, आंसर तो इसी से आ जाएगा। देखो कैसे आएगा, अल्फा से अल्फा कट गया, ये बचा क्या वन बराबर के अपॉन में फाइव, फाइव जो है इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो के बराबर आ जाएगा फाइव। बस ये आ गया आपका आंसर, यानी ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी फाइव। ठीक है, तो द्विघात समीकरण जो दे रखी है फाइव एक्स स्क्वायर प्लस तेरह एक्स प्लस के बराबर जीरो, उसका जो है एक मूल दूसरे मूल के व्युत्क्रम है, ये कंडीशन हमें ध्यान रखनी थी। तो हमने क्या करा, दो मूल, एक मूल मान लिया अल्फा, तो दूसरा ऑटोमेटिक निकला वन अपॉन में अल्फा। अब alpha plus one upon alpha हो गया माइनस तेरह बटे पांच, अल्फा गुणा वन अपॉन अल्फा हो गया के बटे पांच, यानी एक बराबर के बटे पांच, पांच का गुणा होगा के बराबर पांच आ जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर आ गया आपका डी। ठीक, समझ में आ गई बात। बस तो फिर ऐसे ही क्वेश्चन आए थे प्रीवियस ईयर में, कोई थोड़ी आ, बाबर की तोप पूछी गई थी कि बताइए भैया किस मेटल से बने हुए थे उस समय में। भाई मेटल तो मेटल ही था उस समय बने, चाहे अभी बने हैं। चलिए तो इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए फटाफट, इस टाइप के क्वेश्चन आए हुए हैं और भी मैं अभी आगे क्वेश्चन करवा रहा हूँ एक दो, फिर अपन आगे जो है बढ़ेंगे। ठीक है, चलो अब थ्योरी आपकी पूरी हो चुकी है तो अपने को क्वेश्चन ही करने हैं बेसिकली। देखिए इधर तो क्वेश्चन नहीं है, ऊपर चले गए थे क्वेश्चन, है ना, कोई नहीं, देखते हैं। आ, चलो ये कर लेते हैं ना, ये देखिए ये क्वेश्चन आया अपने पास में, एक मिनट है ना, ये ये देखेंगे, दिख रहा है सभी को? चलो है ना, एक मिनट थोड़ा सा छोटा कर, अब दिख रहा होगा, है ना, सभी को दिख रहा है अच्छे से कि यदि समीकरण two y square minus eight y plus p बराबर जीरो इसके मूल बराबर है, ये कह दिया गया है, तो बताइए p बराबर क्या होगा। ठीक है, देखिए अब क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। सबसे पहली चीज इसमें काम की है कि मूल बराबर है। मूल बराबर होते ही हमें पता चल गया क्या कि b square minus four a c बराबर होगा जीरो, ये पता चल गया बस। तो अब क्या करोगे, यहां से देखिए अब कंपैरिजन करेंगे भाई, a का मान हो गया टू, b का मान हो गया माइनस एट, सी का मान हो गया p, पुट कर दो, पुट कर देंगे। B का मान कितना है माइनस का एट का स्क्वायर माइनस फोर, ए का मान कितना है टू, सी का मान कितना है p बराबर जीरो। ठीक है, अब माइनस एट का स्क्वायर कितना होता है, तो भाई चौसठ आ जाएगा। चाहे माइनस के एट का स्क्वायर करो चाहे प्लस के एट का स्क्वायर करो, चौसठ ही आएगा। माइनस चार दूनी आठ, आठ इंटू पी एट पी बराबर जीरो, तो चौसठ बराबर आ गया आपके पास में एट पी। अब क्या हो जाएगा, तो ये आमने सामने कट जाएगा, आठो आठो चौसठ। ठीक है, तो p बराबर कितना आएगा भाई, एट आएगा। P बराबर कितना आएगा, एट आएगा। अब जहां कहीं भी p बराबर एट ऑप्शन दिख रहा हो उसको टिक कर दो। कहां दिख रहा है, बी ऑप्शन में दिख रहा है। बताइए कर लेंगे अब इस टाइप का क्वेश्चन, कर लेंगे या नहीं? चलिए तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे बढ़ रहा हूं मैं एक क्वेश्चन की ओर, है ना। चलिए जल्दी से कर लीजिए इसको नोट डाउन फटाफट। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं अब, और अगला क्वेश्चन ये रहा, लो देखिए भाई, ये खुद के बनाए हुए क्वेश्चन है, ठीक है ना, इसलिए बहुत ही अलग लेवल के हैं, आपको ये नहीं मिलेंगे जनरली कहीं भी, देख लेना भले आप पढ़ के कहीं। देखिए क्वेश्चन क्या है कि यदि समीकरण p x square minus six x plus three p, क्या है, p x square minus six x plus three p बराबर जीरो, ये एक द्विघात समीकरण है, इसके मूलों का योगफल, इसके मूलों का योगफल और साथ ही साथ गुणनफल क्या दे दिया, बराबर दे दिया। मूलों का योगफल और गुणनफल बराबर है, ठीक है। तो अब आप ये बताइए पहले तो कि योगफल, मान लो इसके दो समीकरण हैं अल्फा और बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होगा, मूलों का योगफल क्या होगा, माइनस बी अपॉन में ए।
यही होगा। चलो ये रख दिया। और गुणनफल अल्फा इंटू बीटा क्या होगा, सी अपॉन में ए होगा, ठीक। अब माइनस बी अपॉन में ए बराबर सी अपॉन में ए दे रखा है और कुछ नहीं। क्या बोला है इसने, इसने बोला है कि माइनस का बी अपॉन में ए बराबर है सी अपॉन में ए के। बोला है या नहीं, स्पष्ट देख लीजिए। योगफल और गुणनफल बराबर है, यानी ये समीकरण और ये समीकरण बराबर है, यानी माइनस बी अपॉन ए बराबर सी अपॉन ए है। अब ये बताओ कि आमने सामने ए से ए कट गया, ठीक है, कटते ही क्या आ गया, सी बराबर आ गया माइनस का बी, सी बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का बी आ जाएगा। अब सी बराबर जैसे ही माइनस बी आया, अब इधर से कंपैरिजन करो, करो कंपैरिजन। देखो ए का मान कितना है पी, ठीक है, बी का मान कितना है भाई, तो माइनस का सिक्स, और सी का मान कितना है तो थ्री पी, ठीक है। ए का मान पी, बी का मान माइनस सिक्स और सी का मान थ्री पी। अब क्या करोगे, तो आपको बोला है कि सी बराबर माइनस बी है, ये कंडीशन बोली है, तो बी का मान है देखो माइनस सिक्स, और इधर भी लग जाएगा माइनस, क्योंकि माइनस बी दे रखा है, तो माइनस ऑफ माइनस सिक्स, क्योंकि बी का मान है माइनस सिक्स और एक माइनस ऑलरेडी है, तो माइनस ऑफ माइनस सिक्स बराबर सी का मान कितना है थ्री पी, ठीक है। अब माइनस माइनस हो गया प्लस, बराबर आ गया ये। अब ये इधर जो है अपन क्या करेंगे, तीन से इसको काटेंगे, कितनी बार, दो बार, ठीक है। P बराबर कितना आ गया, दो आ गया। P बराबर कितना आ गया, दो आ गया। अच्छा, पर अपन ने यहाँ पर P नहीं दे रखा, वो K दे रखा, भाई वो P है, K नहीं है, ठीक है। इसको कर देंगे, ये P है आपका, लो, ठीक। तो P का मान कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। और आपने देखा कि किस प्रकार के नए नए क्वेश्चंस आपके जो है सामने आ सकते हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, और क्या मिलेगा वहां, थोड़ी कोई नई धारा है जो आने वाली है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। द्विघात समीकरण जो है, मुझे उम्मीद है कि आप लोग जो है इस क्वेश्चन को अब समझ गए होंगे और अच्छे से कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो अब आगे जो है अपन अगली क्लास में मिलेंगे, और अगली क्लास जो है अपनी एक बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है, क्योंकि आप उस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जो या तो आईआईटी जेई के एग्जाम में है, या फिर सीधा जो स्टैंडर्ड मैथ होती है जैसे सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड वहां पर है, और या फिर ये एकमात्र गणित का एग्जाम होगा ऐसा जिसमें अंदर ldc और उसमें भी लघु गणक टॉपिक दिया गया, लॉगरिथ्म टॉपिक दिया गया है, और लॉगरिथ्म को अपन बहुत आसानी से समझने वाले हैं, बहुत ही शानदार सा टॉपिक है, ठीक है। चलिए, तो love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।